Hello friends, Indian Master Tech में आपका स्वागत है। तो आज जो हम वीडियो लाए हैं फ्रेंड्स, वो chargeable सेल का है और साथ में उसके साथ charger भी है। तो ENVIE कंपनी का ये मॉडल है फ्रेंड्स और बी आई एस अप्रूव्ड है, ठीक है। तो इसमें ई एम ENVIE जो कंपनी है फ्रेंड्स, इसमें अलग अलग मॉडल आते हैं। उनमें से एक ये मॉडल है स्प्रिंट, जो हाल ही में नया लॉन्च हुआ है, ठीक है। इसका पूरा मॉडल नंबर ई सी आर ग्यारह इलेवन एम सी है, ठीक है। तो ई सी आर ग्यारह एम सी नाम से आप इसे ले सकते हैं। और फ्रेंड्स इसमें एक मॉडल और आता है, तो उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है मैं आपको आगे बताऊंगा। तो इस तरह से दिखता है, इसे हम ओपन करके देख लेते हैं। और फ्रेंड्स नीचे भी देख लीजिए इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। तो ये auto Cut चार्जिंग है, इसमें support करता है, ठीक है। कंसिस्ट करंट chargeable है और इसके साथ Short Circuit Protection है, ठीक है। तो तीनों ही support करता है। अगर आप इनको सेल को डिस्चार्ज हो गए हैं तो इन्हें charge भी दिखाएगा। अगर ये ओवर वोल्टेज charge हो रहे हैं तो इसको ये रोकेगा। तो सेफ्टी भी है फ्रेंड्स इसमें और साथ के साथ अच्छे भी है, ठीक है। साथ में वारंटी वगैरह मिल जाती है इसमें। इसकी जो प्राइस है फ्रेंड्स वो ट्रिपल नाइन का मुझे ये पड़ा है, ठीक है, नौ सौ निन्यानवे का। तो इसे हम ओपन करके दिखाते हैं आपको तो किस प्रकार से क्या क्या है इसमें। तो ये मैनुअल इंस्ट्रक्शन मैनुअल आई है, साथ में और क्या क्या है फ्रेंड्स हम देख लेते हैं। तो ये देखिए इस प्रकार से ये है। तो मॉडल नंबर मैंने आपको बता दिया कि मॉडल नंबर क्या है। और साथ में फ्रेंड्स इसमें ये बार कोड वगैरह, एड्रेस वगैरह दिए गए हैं, ठीक है। वोल्टेज दिए गए हैं कि कितने क्या वोल्टेज, लो वोल्टेज कितने और कितना टेम्परेचर लेती है। और इसमें जो battery है कौन कौन support करती है फ्रेंड्स वो भी इसमें दिखाया गया है। तो इसमें डबल और ट्रिपल है दोनों ही support कर जाएगी फ्रेंड्स, इसमें लिखा हुआ है हमारे पास, ठीक है। डीसी पाँच वोल्ट टू एम्पियर इसका इनपुट है और output one point two D C two thousand M A है, ठीक है। फीचर्स इसके दिए गए हैं सारे, तो कट ऑफ फीचर्स इसमें अवेलेबल है फ्रेंड्स। साथ में दोनों ही battery support कर जाती है जैसे कि मैंने बताया। तो इसमें फोर पीस हम लगा सकते हैं, दो पीस डबल ए के और दो पीस AAA के। तो देखते हैं इसमें अभी आगे इस प्रकार से दिया गया है हमको। और देख लेते हैं फ्रेंड्स इसमें क्या क्या है। तो इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें कट ऑफ का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। अगर चार्जिंग हो जाती है, फुल charge होने के बाद ये auto Cut हो जाएंगे, ठीक है। साथ में फ्रेंड्स इसमें एलसीडी है, तो एलसीडी के ऊपर यहाँ पर हमें चार्जिंग भी दिखाएगा कितना क्या charge हो गया, ये हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। और auto Cut ऑफ यहाँ लिखा हुआ है, देखिए आप। साथ में टेम्परेचर वगैरह दिया गया है, ठीक है। और Short Circuit Protection भी फ्रेंड्स इसमें अवेलेबल है, तो काफ़ी अच्छा है। वर्ल्ड वाइड वोल्टेज को support करता है।
साथ ही फ्रेंड्स ये जो वर्ल्ड वाइड है अपना, उसको होल वर्ल्ड वाइड को ये सुटेबल है तो सभी जगह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और साथ में फ्रेंड्स इसमें जो आईसी कंट्रोल दिया गया है, वो काफ़ी अच्छा है, ताकि जब फुली charge हो जाए तो उसको भी ये ओवर charge होने से रोक सके, ठीक है? तो काफ़ी चीज़ें इसमें दी गई है और बेस्ट है क्योंकि ये नया वर्जन है फ्रेंड्स, इससे पुराना वर्जन भी एक आता था उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है मैं अभी बताता हूँ आपको आगे। तो इस प्रकार से दिया गया है charger इसमें आप कोई सा भी लगा सकते हैं, ठीक है? तो टाइप सी भी और टाइप बी दोनों charger ही इसमें support करते हैं। तो हम आगे देख लेते हैं फ्रेंड्स, इस तरह का charger दिखता है। यहाँ पर देखिए आप, इधर टाइप सी है, इधर टाइप बी है, दोनों ही charger हम इसमें लगा सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें जो मॉडल आता है दूसरा मैं जो आपको बता रहा था वो वायर वाला आता है, तो उसमें दोनों ऑप्शन नहीं आके डायरेक्ट वायर लग के डायरेक्ट आपको आप पिन में लगा सकते हैं, प्लग में लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमको charger की ज़रूरत पड़ती है, ये ज़रूर ध्यान रखें। तो इस तरह से मॉडल दिखता है, देखिए आप, और इसके पीछे भी लिखा हुआ है कि कौन कौन सी battery हम इसमें लगा सकते हैं। तो आउटपुट जो battery है वो दिया गया है इसमें, साथ में double A two thousand M A की, ठीक है, वन थाउजेंड की, पाँच सौ एम ए की, तो सभी इसमें support करती है डबल ए। और AAA का भी बताया गया है कि कौन कौन से battery आप इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन भी दिए गए हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं इंडोर यूज़ के लिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसके आगे हम देख लेते हैं, यहाँ पर ये हमें चार सेल इनके द्वारा दिए गए हैं, सेफ्टी के लिए पिन दी जाती है ताकि ये charge नहीं हो, और इस प्रकार से इसको हम हटा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी ये इसको, इसको हम हटा लेते हैं, और ये चार सेल हमको दिए गए हैं साथ में, ठीक है। जो चारों सेल है फ्रेंड्स, इनके बारे में बताता हूँ, ये अट्ठाईस सौ एम एच के हैं, ठीक है, इनफाइनाइट कंपनी के, और काफ़ी अच्छे है, आपको पता है इनफाइनाइट कंपनी काफ़ी अच्छी आती है। इसके मैंने सेल का पहले भी एक वीडियो बनाया है जो आप ज़रूर देखिएगा, वो AAA सेल का है फ्रेंड्स, और ये डबल ए सेल है, ठीक है। जो मोटे वाले सेल आते हैं वो है, और वो जो बारीक वाले पेंसिल वाले सेल आते हैं वो अलग है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि बड़े वाले सेल भी हम लगा सकते हैं और जो छोटे वाले सेल आते हैं वो भी हम लगा सकते हैं। तो डबल ए और AAA दोनों ही सेल हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। या तो आप दो सेल डबल ए लगा, लगा लीजिए या दो सेल AAA लगा लीजिए। तो मैं आपको इसको यूज़ करके दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से है ये। देखिए फ्रेंड्स आगे। तो फ्रेंड्स इसके साथ जो है हमें एक तो इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिलती है, तो इसे आप देख लेना अगर आपको ये बाई करते हो तो। साथ में एक केबल मिलती है जो कि टाइप सी है, देखिए, ठीक है। तो मैंने पहले ही टाइप सी लगा रखी है, तो मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये टाइप सी केबल है हमारे पास पुरानी, इसको हमें इसमें इंस्टॉल करना है। तो ये देखिए यहाँ पर लाइट जल गई है इस प्रकार से। अब जैसे हमारे पास ये सेल है, तो हम एक सिंगल सेल को इसमें लगा के देखते हैं ये charge होता है या नहीं होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लगाया तो इसमें सिंगल सेल भी charge हो रहा है, तो ये बेस्ट है। अगर इसमें आप और मॉडल लेते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या होता है फ्रेंड्स, उसमें सिंगल सेल charge नहीं होता है, वहाँ कम से कम हमें दो सेल लगाने पड़ते हैं, यहाँ सिंगल सेल भी charge हो रहा है। साथ में फ्रेंड्स मैंने छोटे वाले सेल भी मंगाए, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, वो भी इनफाइनाइट कंपनी है, ये देखिए, और ग्यारह सौ एम एच के हैं, मैंने पहले ही ओपन करके रख लिए थे, ठीक है। तो ये इस तरह से है, यहाँ पर हम इनको लगा के देख लेते हैं। तो इसमें हम एक सेल लगाते हैं, तो ये मैंने छोटा वाला सेल लगा दिया, बड़ा लगा दिया, ठीक है। दोनों इनफाइनाइट कंपनी के सेम फ्रेंड्स, ये देखिए आप।
तो दोनों सेल इस तरह से हैं। वापस हटा हटाते हैं इसको और सही ढंग से लगाते हैं। एक मिनट फ्रेंड्स। तो ये देखिए, ये इनफाइनाइट कंपनी का सेल लग गया। तो ये ग्यारह सौ एम एच है और ये अट्ठाईस सौ एम एच है। दोनों आप देख सकते हो, एक ट्रिपल है, एक डबल है। तो दोनों सेल charge हो रहे हैं, दोनों सेल charger दिखा रहा है। जब भी चार्जिंग फुल हो जाएगी तो charge यहाँ बंद हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, और इसे हम हटा सकते हैं। तो इस प्रकार हम इसमें सेल charge लगा सकते हैं। इसका जो प्राइस है फ्रेंड्स वो ट्रिपल नाइन का है, नौ सौ निन्यानवे का। बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके बाय कर सकते हैं। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, इसी तरह के वीडियो में लाता रहता हूँ। ये मेरे द्वारा खुद परचेज किए गए हैं, तो सेल्फ परचेज है फ्रेंड्स, कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करेगा और चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा friends. Okay, thank you, bye.